चलो, so good afternoon everyone. As per discussion कल हमने जो है फिर से ग्रेविटेशन से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट का डिस्कशन कंप्लीट किया था कि अगर कोई रिवॉल्विंग सैटेलाइट है तो उसको रिवॉल्व करते करते अगर गायब कराना है तो उसकी वेलोसिटी कितने से बढ़ानी पड़ेगी, उसकी जो एनर्जी है कितने परसेंटेज से बढ़ानी पड़ेगी, ये बात ही कल के लेक्चर में हमने प्रूव कर दी थी। एक बार फिर से रिवीजन जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा हमारे स्टडी का, सिर्फ स्टडी करके नहीं चलेगा, स्टडी तो हो जाएगी रेगुलर डे बाय डे, लेकिन अब तक जो पढ़ा है उसकी मतलब ब्रेन में रेगुलर रिवीजन करना बहुत नेसेसरी है। इससे होता क्या है, देखो <clears throat> एकदम सिंपल तरीका है, हमारा जो ब्रेन है वो हमारे लैपटॉप की तरह या फिर कंप्यूटर की तरह वर्क करता है। कि जैसे कि मानो हमें जूम पे लेक्चर देखना है रेगुलर, इसलिए हम क्या करते हैं, लैपटॉप है, पीसी है या फिर मोबाइल है, वहाँ पे जूम का जो ऐप है वो एकदम होम स्क्रीन पे रखते हैं कि स्क्रीन मोबाइल चालू किया, लैपटॉप चालू किया कि वहाँ पे इंस्टेंटली जूम मिलना चाहिए। अगर हम इस जूम को सी फोल्डर में 10 फोल्डर बना के, उसमें अंदर 50 फोल्डर बना के, उसके अंदर 30 फोल्डर बना के, ऐसे अंदर छुपा छुपा के छुपा छुपा के रखते जाएँगे तो क्या होगा, जब जरूरत पड़ेगी तब हमें नहीं मिलेगा। वही खिलवाड़ हमारे ब्रेन के साथ में भी होता है। आपने एक्सपीरियंस किया होगा, टेंथ में एग्जाम नहीं हुई है, लेकिन एसबीटी में या फिर उससे पहले जब भी एग्जाम दी होगी, हमने प्रिपेयर तो किया होता है, मतलब ऐसे फीलिंग आती है कि डोळ्या समोर है पण डोळ्याच्या मध्ये येत नहीं, मतलब मालूम है कि नहीं ये डेटा हमारे ब्रेन में स्टोर हो चुका है, है लेकिन टाइम पे याद ही नहीं आता है। इसका मतलब क्या हुआ कि ब्रेन में हमने डेटा स्टोर तो किया, लेकिन कहां पे स्टोर किया उसका एड्रेस अपन भूल गए। इसलिए हमें भी क्या करना है, जो भी अपन स्टडी का पार्ट पढ़ते हैं उसको ब्रेन के डेस्कटॉप पे ऊपर, ब्रेन के स्क्रीन के होम विंडो के ऊपर लेके आना है, और वो लेके आने का एकदम सिंपल तरीका है, रेगुलर उसको रिवाइज करो। कैसे रिवीजन करेंगे, एकदम आराम से एंजॉय करते करते। क्या है कि बेसिकली सबसे पहले हम टॉपिक पढ़ रहे हैं ग्रेविटेशन। अब ग्रेविटेशन का मतलब क्या होता है, एक फेनोमिनन है जो डिफरेंट बॉडी जिनके पास मास है उनके साथ इंटरेक्शन को स्टडी करता है। फिर मास मतलब क्या है, वो content of matter in the given body है। उसके बाद ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है, स्पेस है अराउंड द मास जिसमें दूसरा मास एक्सपीरियंस करता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। फिर ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कितना होगा ये कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन आता है, और न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के अकॉर्डिंग हमें फॉर्मूला मिलता है for force. Force is given by G M one M two upon R का स्क्वायर। यहाँ पे जी का मतलब होता है universal gravitational constant which is equals to 6.67 into ten raise to power minus eleven newton metre square per KG square. And different cases में जो फोर्सेस रहेंगे उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें ये न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का फोर्स का फॉर्मूला एप्लीकेबल है, यूजफुल है। उसके बाद हमने देखा था कि डिफरेंट बॉडीज जो है वो कंटिन्यूसली अर्थ के सेंटर के टुवर्ड्स या फिर अर्थ के टुवर्ड्स अट्रैक्ट होती है। उसको अट्रैक्ट करने के लिए जो एक्सेलरेशन वहां पे रिस्पॉन्सिबल है उसको हमने एक्सेलरेशन ऑफ द अर्थ यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोल दिया था।
अब ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी था, अगेन वो वेरी होता था, चेंज होता था। कैसे वेरी होता था, कैसे चेंज होता था? एकदम सिंपल है। अगर हम सरफेस के ऊपर जाएँगे तो भी कम होता है, सरफेस के अंदर जाएँगे तो भी कम होता है, इक्वेटर टू पोल ट्रेवल करेंगे तो भी वेरी होता है। और इस तरह से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के वेरिएशन से हमारे ऊपर एक्ट होने वाला जो फोर्स है या फिर हमारा जो खुद का वेट है उसमें भी वेरिएशन आता है। ये सारे वेरिएशन हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। उसके बाद में हम सबसे इसेंशियल पार्ट को स्टार्ट कर रहे थे, that was satellite. Satellite का मतलब क्या है कि कोई भी एक बॉडी है जो प्लेनेट के सराउंडिंग में रिवॉल्यूशन परफॉर्म करती है, फिर वो नेचुरल हो या फिर आर्टिफिशियल हो। नेचुरल का मतलब जैसे हमारा मून है वो पहले से क्या कर रहा है, अर्थ के सराउंडिंग में चक्कर लगा रहा है, रिवॉल्यूशन परफॉर्म कर रहा है। एंड उसको देख के हमने क्या किया, खुद के सैटेलाइट्स बनाए जिनको अपन आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोलते हैं। एंड ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट हम अर्थ के सरफेस के ऊपर से लॉन्च करके उसको सर्कुलर पाथ में घुमा रहे थे और उसको घुमाने की प्रोसीजर समझते टाइम हमें दो वेलोसिटी के फॉर्मूले मिले, which is very important. एक क्रिटिकल वेलोसिटी, दूसरी एस्केप वेलोसिटी। एंड इस एस्केप वेलोसिटी को समझने के लिए हमने kinetic energy, potential energy, total energy of the revolving satellite and of the body resting on the surface of earth, इतना सारा पार्ट डिस्कस कर लिया। तो ये अब तक का डिस्कशन है टॉपिक का, यानी इतने डिस्कशन के बलबूते पे हम पूरे यूनिवर्स में या फिर पूरे हमारी सोलर सिस्टम में किसी भी प्लेनेट के ऊपर जाना है, उस प्लेनेट के ऊपर से वापस आना है, उसके लिए जितना भी डेटा रिक्वायर्ड है वो डेटा अपन कैलकुलेट कर सकते हैं, इंटरप्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम कुछ नया नहीं पढ़ेंगे, वही बातें जो पहले अपन सैटेलाइट के बारे में या फिर हमारा प्लेनेट है इसके बारे में पढ़ रहे हैं, उससे रिलेटेड कुछ और कंसेप्ट बाकी है, उनको हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं विथ वेरी सिंपल कंसेप्ट जो आती है सैटेलाइट के बारे में, that is periodic time of, periodic time of revolution of satellite. ठीक है, जो सैटेलाइट है अर्थ के सराउंडिंग में सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, यानी चक्कर मार रहा है, उसको एक चक्कर कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगता है उसको पीरियोडिक टाइम बोला जाता है। ठीक है, अब डेरिवेशन हम लेके आएँगे, उससे पहला इससे सपोर्टिव जो भी कंसेप्ट है उसको एक बार देख पा-, देख लेते हैं। हमें मालूम है कि सपोज ये हमारी अर्थ है और हमारे अर्थ के सराउंडिंग में एच इतने हाइट पे हमने एक बॉडी को ऐसे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मोड़ दिया है और उसको क्रिटिकल वेलोसिटी दी है। फिर वो बॉडी क्या कर रही है, सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रही है, है ना। इस तरह का हमारा सैटेलाइट है जो अर्थ के सराउंडिंग में हम लॉन्च कर चुके हैं। एंड ये सैटेलाइट क्या करता है, अर्थ के सराउंडिंग में सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है। अब ये सर्कुलर मोशन मतलब क्या है? एक्चुअल में सर्कुलर मोशन सब लोग जो है वो नाइन्थ एंड टेंथ में पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट है इसलिए मैं उसको दो मिनट में रिवाइज करके देता हूँ। सर्कुलर मोशन मतलब क्या होता है? सर्कुलर मोशन मतलब होता है the motion of a body along circumference of circle. कोई भी बॉडी अगर सर्कल के सरकमफरेंस के अलोंग अगर मूव होती है तो उसको हम कंसीडर करते हैं as a circular motion of the body. ठीक है, अब इसका एग्जांपल क्या है कि जैसे कि हम स्टार्ट में पहले लेक्चर में इंट्रोड्यूस कर चुके हैं कि हर एक एटम के सेंटर में कोर होती है जिसको अपन न्यूक्लियस बोलते हैं। इस न्यूक्लियस के सराउंडिंग में ऐसे ऑर्बिट होते हैं। इस ऑर्बिट में ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये क्या करते हैं, सर्कुलर मोशन परफॉर्म करते हैं। उसी तरह की सिचुएशन है यहाँ पे जो सैटेलाइट हमने देखा है ये अर्थ के सराउंडिंग में सरकमफरेंस हमने एक डिसाइड किया है उसके अलोंग मूव होता है, यानी ये सैटेलाइट क्या करता है, अर्थ के सराउंडिंग में सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है। अब जब भी सर्कुलर मोशन आती है तो सर्कुलर मोशन में एक टर्म आती है जिसको बोला जाता है पीरियोडिक टाइम। पीरियोडिक टाइम। अब ये पीरियोडिक टाइम का मतलब क्या होता है? पीरियोडिक टाइम का मतलब होता है the time required by the body performing circular motion to complete one revolution, to complete one revolution. ठीक है, मतलब ये जो बॉडी सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रही है यहां से निकलकर वापस यहां पे आने के लिए जो भी इसको टाइम लगा था उसको बोला जाता है पीरियोडिक टाइम। अब हर एक सैटेलाइट के लिए पीरियोडिक टाइम कितना होगा वो हम यहाँ पे कैलकुलेट करने वाले हैं। ठीक है, चलो ठीक है, तो यहाँ पे हमने सर्कुलर मोशन देखा है। सर्कुलर मोशन मतलब क्या है, एकदम सिंपल कि बेसिकली जब भी कोई बॉडी अर्थ के सराउंडिंग में मूव होगी, अर्थ के सराउंडिंग में मूव होगी मतलब कहाँ पे मूव होगी, सर्कुलर पाथ पे, सर्कुलर ऑर्बिट पे, तो उस केस में एक चक्कर कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगने वाला है उसको बोला जाएगा पीरियोडिक टाइम। अब ध्यान से देखो, ये दोनों डेफिनेशन तो आपको पहले से ही मालूम थी, फिर भी एक बार हमने यहाँ पे रिवाइज कर दिया है। अब मुझे जो फॉर्मूला चाहिए उसको मैं कैलकुलेट करने वाला हूं। अब ध्यान से देखो, हमें मालूम है कि कभी भी वेलोसिटी या फिर स्पीड का जो फॉर्मूला है वो हम कैलकुलेट करते हैं और उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम करना पड़ता है। ठीक है ना, ये सेवन स्टैंडर्ड से पढ़ रहे हैं तो इसमें किसी को कोई इश्यू नहीं है। हमें भी यहाँ पे मैकेनिक्स में ये सारी टर्म्स पढ़नी है, लेकिन अभी इस फॉर्मूले को डायरेक्ट रिमेंबर करो कि स्पीड है या फिर वेलोसिटी है, it is given by distance upon time. Actual में डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है वेलोसिटी का मतलब, लेकिन यहाँ पे हम दोनों को सेम कंसिडर करेंगे तो ये डिस्टेंस अपॉन टाइम बनेगा। अब मुझे भी ये बोलना है कि अगर कोई भी सैटेलाइट है जो यहां से निकल के एक चक्कर कंप्लीट कर रहा, कर रहा है, इसका मतलब वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा, ड्यूरिंग वन रिवॉल्यूशन वो कवर करेगा डिस्टेंस इक्वल टू सरकमफरेंस।
एक रिवॉल्यूशन में वो क्या करेगा? एक सरकमफरेंस कंप्लीट करेगा। अगर ये सैटेलाइट का सेंटर से डिस्टेंस स्मॉल are हमने लिया है तो उस केस में ये सरकमफरेंस कितना होता है? चलो कमन फास्ट, क्या फॉर्मूला है सरकमफरेंस के लिए? डेफिनेशन किसकी रिपीट करूँ तेजस? तेजस स्पीड की, वेलोसिटी की, distance per unit time, circumference, very good Tanaya correct है। नहीं सूरज वो एरिया का फॉर्मूला है। श्रावण वेरी गुड करेक्ट है। चलो बाकी लोग, Tejas two pi R very good, Ujjwala correct है। सरकमफरेंस ऑफ द सर्कल कितना सिंपल है, वो होता है two into pi into R. अब अगर मैं स्मॉल are लूँगा तो स्मॉल are का मतलब सेंटर से टोटल डिस्टेंस है, एंड अगर स्मॉल are की जगह पे कैपिटल आर प्लस एच लेना है तो आप ले सकते हो, लेकिन मैं स्टैंडर्ड केस में पहले स्मॉल are रखूँगा, एट the end उसको अपन रिप्लेस करेंगे। तो ये सारी चीजें अगर मैं यहाँ पे पुट करूँगा तो देखो सैटेलाइट अगर सर्कुलर ऑर्बिट में मूव हो रहा था, मतलब उसकी स्पीड कौन सी थी? क्रिटिकल वेलोसिटी थी। उसने कितना डिस्टेंस कवर किया? इक्वल टू सरकमफरेंस, यानी ये बन गया टू पाई आर. एक चक्कर कंप्लीट करने के लिए कितना टाइम लगता है? एक पीरियोडिक टाइम, यानी टी। यहाँ तक क्लियर है? कुछ किया ही नहीं मैंने अभी तक, स्टार्ट ही नहीं किया है। सिंपल आपने जो आंसर बोले थे उनको मैंने पुट किया है कि velocity equals to distance upon time है। डिस्टेंस मतलब सरकमफरेंस है, टाइम का मतलब पीरियोडिक टाइम है, यानी कैपिटल टी है। हो गया। चलो तो अब थोड़ा सा उसको आगे ले जाते हैं कंसेप्ट को। ये वीसी है, वीसी मतलब क्रिटिकल वेलोसिटी। इसका फॉर्मूला तीन दिन से अपन पढ़ रहे हैं यहाँ पर कि क्रिटिकल वेलोसिटी जो है उसका फॉर्मूला है root of G M upon small R. फिर से स्मॉल are का मतलब कैपिटल आर प्लस एच है। अब यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन करने वाला हूँ, तो ये अर्थ को मैं रब कर देता हूँ। देखो ये वीसी की जगह पे अगर हम लिख देंगे यहाँ पे square root of G M upon R is equals to two pi R upon T. अब दोनों साइड में अगर इसको सिंप्लीफाई करना है तो मुझे स्क्वायर करना पड़ेगा। इस साइड में स्क्वायर करूँगा तो स्क्वायर रूट चला जाएगा और ये बनेगा जी एम अपॉन are. यहाँ पे देखो टू का स्क्वायर बनेगा फोर, पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर, are का square R square upon T square. मैंने बस क्या किया, क्रिटिकल वेलोसिटी की जो वैल्यूज है उसको पुट किया एंड दोनों साइड में स्क्वायर किया। आगे कुछ भी मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन मैंने नहीं किया यहाँ पे। है क्लियर?
अब देखो बेसिक हमारा पर्पस ये था, हमें टाइम कैलकुलेट करना था, इसलिए मैं टाइम को एक साइड में लेके आता हूँ। तो ये डिनोमिनेटर जब इक्वल टू के इस साइड में आएगा वो पार्टी चेंज करेगा, इधर आके वो बनेगा न्यूमरेटर। अब ये 4 pi square R square as it is थे, जीएम अपॉन are उधर जाएगा, मतलब ये भी क्या करेगा, पार्टी चेंज करेगा, मतलब उल्टा हो जाएगा, तो ये बनेगा स्मॉल आर अपॉन जीएम, यानी कि टी स्क्वायर इक्वल्स टू हमें यहाँ पे मिलेगा 4 pi square R cube upon G into M. ये फाइनल आंसर नहीं हुआ है, लेकिन इस फॉर्मूले को ध्यान से देखो, ठीक है। ये बन गया पीरियोडिक टाइम के लिए एक्सप्रेशन, किसका, of revolving satellite. Take a screenshot, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, कम ऑन फास्ट। दोनों साइड में स्क्वायर किया था सूरज, इसलिए पाई का स्क्वायर बनेगा पाई स्क्वायर, जैसे 2 का स्क्वायर 4 बना वैसे पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर हो गया। ओके, यहाँ पे स्क्रीनशॉट हो गया। अब देखो सिंपल कंडीशन ये बनेगी जो हमें एक्चुअल में न्यूमेरिकल्स यानी आज की जो एसबीटी आने वाली है उस एसबीटी को सॉल्व करने के लिए यूजफुल है, उसमें ये कंडीशन रहेगी। देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन था इसको मैं डायरेक्टली लिख दूँगा T square proportional to R cube, T square proportional to R cube. कहाँ से आ गया ये? देखो यहाँ पे 4 यानी नंबर है, पाई यानी यूनिवर्सल कांस्टेंट है, जी यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, यम यानी मास ऑफ the earth है, यानी यहाँ पे आर क्यूब को छोड़ेंगे तो ये सारी टर्म्स कांस्टेंट है, इनमें वेरिएशन होगा ही नहीं। इसका मतलब पीरियोडिक टाइम को वेरी करने के लिए हर बार वेरिएशन के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन रहेगा, डिस्टेंस रहेगा, यानी टी स्क्वायर बनेगा proportional to R cube, T square बनेगा proportional to R cube. Tejas very good बेटा, ठीक है ना। ये लगता है कि केपलर का थर्ड लॉ है, लेकिन केपलर के लॉ एप्लीकेबल है सन एंड प्लेनेट के लिए। यहाँ पे फॉर्म वही है, लेकिन ये किसके लिए है, periodic time of revolution of satellite के लिए। समझ में आ रहा है ना, मतलब दोनों के लिए कंडीशन सेम है। यस उज्ज्वला, वही एक्सप्लेन किया मैंने, ठीक है ना। वो केपलर के लॉ जो है वो प्लैनेट्स के लिए एप्लीकेबल है, ये हमारे अर्थ के सराउंडिंग में रिवॉल्व होने वाला सैटेलाइट है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे टी स्क्वायर बना प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, इसको एकदम स्टार मार्क करके लिख देंगे। इसके ऊपर आज के एसबीटी में बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। अब अगर इस स्टेप को हम थोड़ा सा ऊपर रख देंगे एंड यहाँ पे फिर से दोनों साइड में अगर मैं स्क्वायर रूट लूँगा तो स्क्वायर रूट ले रहे हैं तो टी स्क्वायर का स्क्वायर रूट टी बनेगा, इधर की पूरी टर्म मैं स्क्वायर रूट के अंदर लेके आता हूँ, तो ये क्या बनेगा 4, ये बनेगा पाई स्क्वायर, ये बनेगा आर क्यूब अपॉन ये बनेगा जी एम।
ठीक है, मैंने क्या किया, बस इस स्टेप के बाद में यहाँ पे दोनों साइड में स्क्वायर रूट लिया है। अब हम क्या करेंगे, एकदम सिंपल, रूट में फोर था उसको बाहर लेके आएँगे, वो टू बनेगा। पाई स्क्वायर रूट में था, रूट के बाहर आएगा वो पाई बनेगा। यहाँ पे आर क्यूब है, इसका आर स्क्वायर का बाहर लेके आएँगे, ये आर बनेगा। इनटू ब्रैकेट में कौन बचेगा, ब्रैकेट में बचेगा आर अपॉन जी एम। लेकिन ये जो फॉर्मूले आप यहाँ पे देख रहे हैं, इनका न्यूमेरिकल या फिर एसबीटी सॉल्व करते टाइम कुछ भी खास यूज नहीं है, बस थ्योरेटिकली ये फॉर्मूला है, आपको मालूम होना चाहिए, इसलिए मैं ये इस फॉर्म में लिख रहा हूँ। एक्चुअल जो हमें न्यूमेरिकल्स एमसीक्यू सॉल्व करने हैं वो आएँगे T square proportional to R cube इसी के ऊपर। ठीक है, चलो come on fast, step by step इसको देख लो, लिख लो, समझ लो, स्क्रीनशॉट ले लो। एंड अगर ये क्लियर है तो इससे रिलेटेड मैं आगे की कंसेप्ट लेके आने वाला हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट भी है और इंटरेस्टिंग भी है। है क्लियर? वेरी गुड। चलो कम ऑन फास्ट, स्क्रीनशॉट लेके रखो इसका। एंड किसी को इश्यू हो गया तो मैं बाद में नंबर दे रहा हूं, उसके ऊपर कांटेक्ट करो। ठीक है, चलो, तो ये रिवॉल्विंग सैटेलाइट के पीरियोडिक टाइम का यहाँ पे फॉर्मूला मुझे मिल गया। अब इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन आएगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको बोला जा रहा है कि फॉर एग्जांपल, अ, क्वेश्चन दिया है, periodic time of revolution of satellite is 8 hours if initially it is at a height of small r from center of earth, then its periodic time will be, then its periodic time will be if it is shifted to twice of r. Same जो फॉर्मूला देखा है उसके ऊपर का क्वेश्चन है। पहले question step by step read करो, क्वेश्चन को समझ लो, समझ में आने के बाद इसको सॉल्व करने का अपन ट्राई करने वाले हैं। ठीक है, पहले क्वेश्चन समझ में आना नेसेसरी है। क्या बोला है कि एक सैटेलाइट है जो अर्थ के सराउंडिंग में रिवॉल्यूशन परफॉर्म कर रहा है, और रिवॉल्यूशन परफॉर्म कर रहा है तो पहली केस में जब उसका डिस्टेंस स्मॉल आर था, कितना था एग्जैक्ट नहीं दिया है बट स्मॉल आर दिया है, तब उसको टाइम लग रहा है आठ घंटे अर्थ के सराउंडिंग में चक्कर कंप्लीट करने के लिए। बाद में बोला है कि उसका अगर अर्थ के सेंटर से जो डिस्टेंस आर था उसको अगर ट्वाइस ऑफ आर कर दिया तो कितना टाइम होगा? सागर, इट्स ए ग्रेविटेशन बेटा।
चलो शुभम आंसर बोलो, श्रावण, उज्ज्वला, इतना इजी तो नहीं होता है ना बेटा। तनया कर रहे हो सॉल्व? ओके, देखो जिनको समझ में आ रहा है वो करते जाओ, जो लोग नए हैं या फिर नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है, हम बोर्ड पे सॉल्व करेंगे। पहले क्वेश्चन का जो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं रब करने वाला हूं यहाँ पे कि क्वेश्चन में जो बोला है एकदम सिंपल बात बोली है क्वेश्चन में, और उसको अपन यहाँ पे सिंप्लीफाई करके आंसर निकालने वाले हैं, ठीक है। उन्होंने जो बोला है पहले उसको अपन गिवन डेटा के फॉर्म में लिख लेते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है। उन्होंने बोला था कि टी वन कितना है, आठ घंटे है, एट आवर्स, और आर वन कितना है, आर है, और बाद में टी टू कितना बनेगा अगर are to को ट्वाइस are बना दिया। इस तरह का क्वेश्चन अभी दिया था, उसमें जो गिवन डेटा था मैंने सिंप्लीफाई करके लिख दिया। अब हमें मालूम है कि सैटेलाइट का पीरियोडिक टाइम एंड डिस्टेंस का जो रिलेशन है वो इस तरह से है, किस तरह से है कि टी स्क्वायर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है to the R cube. T square जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर क्यूब. तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, ये अगर फर्स्ट केस में है तो ये भी फर्स्ट केस में, ठीक है, सेकंड केस में है तो दोनों भी सेकंड केस में। ये इक्वेशन नंबर वन हो गया, ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। अगर मैं सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन से डिवाइड कर दूंगा यहाँ पे, तो इक्वेशन क्या बनेगा, T two upon T one का square equals to R two upon R one का क्यूब। अब यहाँ पे जो वैल्यू दी है उनको पुट करते, टी टू कितना है, क्वेश्चन मार्क है, टी टू रहने देते, टी वन को आठ घंटे बोला है, आठ रख देते, एट। यहाँ पे are to बोला है, ट्वाइस ऑफ are है, so it will become two R. R one को आर बोला है, so it will become R, here cube is there, ठीक है। अब करो सिंप्लीफिकेशन। हाँ तनया, गुड क्वेश्चन। तनया का ये क्वेश्चन है कि जब डिवीजन किया तो प्रोपोर्शनलिटी साइन कहां पे गया। अभी मैं इसको बहुत बार पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं, लेकिन फिर से एक्सप्लेन करूंगा कि ये थोड़ा सा कंफ्यूज करता ही है। कंडीशन क्या होती है देखो, मैं क्वेश्चन न्यूमेरिकल को थोड़ा सा पॉज कर रहा हूं, बाकी लोग आगे आता है तो सॉल्व करो, मैं आंसर के ऊपर आएगा आऊंगा। तनया आप देखो बोर्ड पे कि होता क्या है। देखो कि कोई भी न्यूटन का लॉ है या फिर किसी भी आज तक जितने भी PHYSICS में लॉ प्रिंसिपल या फिर कुछ भी रिलेशन एक्सप्लेन किया गया वो प्रोपोर्शनलिटी के स-, मतलब फॉर्म में दिया था। सृष्टि आपका आंसर करेक्ट है बेटा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे क्या होता है तनया, जैसे कि न्यूटन ने बोला था force between two masses is directly proportional to M one M two upon R square.
तो हमें हर बार क्या करना पड़ता है कि यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी साइन को निकाल के कांस्टेंट लेके आना पड़ता है। तो यहाँ पे कांस्टेंट आ गया था G M one M two upon R square, ये रिलेशन होता है। तो अब कंडीशन क्या होगी, इनको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे एक कांस्टेंट आएगा के, लेकिन जो कांस्टेंट यहाँ पे आता है वही कांस्टेंट यहाँ पे आएगा, क्योंकि ये टाइम एंड are का ही डिस्टेंस है। एंड दोनों कांस्टेंट अगर सेम है तो जब मैं उनका रेशियो लूँगा तो दोनों कैंसिल होने वाले हैं, इसलिए जब भी रेशियो लेते हैं हम प्रोपोर्शनलिटी को डायरेक्टली इक्वल टू से रिप्लेस करेंगे और वहाँ पे कांस्टेंट नहीं रहेगा। ओके, चलो अब मुझे कुछ आंसर्स मिल रहे हैं, पहले मैं आंसर्स देखूँगा फिर मैं बोर्ड पे सॉल्व करूँगा। I am getting some answers here from Ujjwala 64, Tanaya question mark, then Shravan 16 into R three, okay. Srishti ने आंसर बोला है 16 रूट टू, वेरी गुड। चलो बाकी लोग भी ट्राई करो, कम ऑन फास्ट, आंसर कुछ ना कुछ कैलकुलेट करके दो बेटा। तनया कैलकुलेशंस करो अब। देवेश कहाँ पे आंसर आज? तन्विशा what happened? Dev, Shubham करो, सॉल्व करो, क्या होगा, कितना सिंपल है। R R cancel finish, R R को कैंसिल कर दिया तो ये टी टू अपॉन एट है, इसका स्क्वायर है, इक्वल्स टू यहाँ पे सिर्फ टू बचा था, टू का क्यूब लेंगे वो एट बन गया। अब सॉल्व नहीं हुआ है, खत्म नहीं हुआ है, हम क्या करेंगे दोनों साइड में रूट लेंगे। अगर यहाँ पे स्क्वायर रूट लिया तो ये बनेगा T two by eight and ये रूट ऑफ एट, यानी कि एट मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फाइनल आंसर इस तरह से आ रहा है T two is equals to eight into root eight hours. चलो अब ध्यान से देखो किसका आंसर मैच हो रहा है यहाँ पे। 16.28 तेजस, वेरी गुड। सानिका 16 रूट टू कहाँ से लेके आए बेटा आप? हाँ, एट को रूट एट को टू रूट टू लिखा, very good, good job, correct वो भी आंसर। देखो ये आंसर करेक्ट है मेरा, यहाँ तक आ गया, लेकिन कुछ लोगों ने इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई किया है। उसका सिंप्लीफिकेशन ऐसे होगा कि जो रूट एट होता है उसको उन्होंने ऐसे लिख दिया root of four into two, फिर ये बन गया टू रूट टू। अगर ये टू रूट टू है तो एट इंटू इंटू टू मतलब ये बनेगा sixteen into root two hours. ये सानिया का आंसर है जो एग्जैक्टली करेक्ट है, बट रूट टू की वैल्यू हमें मालूम है कितनी, रूट टू की वैल्यू रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन, तो इनको अगर मल्टीप्लाई करेंगे sixteen into one point four one तो ये आएगा वन फाइव ट्वेंटी वन, ऐसे कुछ तो आएगा twenty one point five six hours. Taniya twenty three point two, twenty two point, ठीक है, one point four one four root two की वैल्यू है। इनका मल्टीप्लीकेशन करो, थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन लेंगे तो वो 22 के आसपास आना चाहिए। तेजस यही आंसर करेक्ट है बेटा, एग्जैक्टली फाइंड ही नहीं करना है हमें, क्योंकि चार ऑप्शन में से एक पहले से करेक्ट है, वो कौन सा है वो हमें फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। तो ये प्रोसीजर होती है, सबको समझ में आ गई, स्क्रीनशॉट ले लो। अभी एक दो एग्जांपल सॉल्व करेंगे तो आप फैमिलियर हो जाएँगे। फैमिलियर होना ही पड़ेगा क्योंकि आज तो एसबीटी आ रही है, एसबीटी में एक ही फॉर्मूले के ऊपर क्वेश्चंस आने वाले हैं।
चलो फिर से वही क्वेश्चन का पार्ट है, अब डायरेक्टली गिवन डेटा मैं लिख के देता हूं। पहले कितना है मालूम नहीं, जिसको टी आवर्स बोला है, बाद में कितना हो रहा है वो क्वेश्चन मार्क है। सेपरेशन पहले फोर आर था, बाद में सेपरेशन को सिक्सटीन आर बना दिया है, ये कैपिटल आर ले लो, ठीक है। तो टी टू कितना होगा, पूरा क्वेश्चन पहले अभी जैसे सॉल्व किया है उसी स्टेप से जाना है, उसी स्टेप से आपको आंसर मिलेगा। चलो देखते हैं कितने चैंपियंस आंसर लेके आते हैं, ठीक है। एवरीवन have to try बेटा, कम ऑन फास्ट। अभी सॉल्व किया था, बस मैंने यहाँ पे वैल्यू चेंज करके दी है, बाकी कुछ भी चेंज वहां पे नहीं किया है, ठीक है। I am getting some answers repeatedly from those candidate only. Very good Shubham, चलो बाकी लोग भी ट्राई करो, हर एक को ट्राई करना है। क्या होगा, गलत हो जाएगा, गलत होने के बाद भी मेरा आंसर वेरी गुड ही होता है, मेरा रिप्लाई वेरी गुड ही होता है। आदित्य तू आंसर देऊ नको, तू बस लेक्चर देख। अश्विनी आज क्या हुआ, कहाँ पे आंसर है? जगदीश पडूल बहुत दिनों के बाद दिख रहा है बेटा। जानवी आज भूल गए आंसर्स। कल्याणी कल से, कल भी आंसर नहीं दिए थे, आज भी आंसर नहीं आ रहे कल्याणी के। भाग्यश्री केरे भी सिर्फ लेक्चर ही देखते हैं। निखिल, निखिल कर कैलकुलेशन कर बेटा निखिल। प्रणीता आंसर चाहिए मुझे। सागर टॉपिक कौन सा, फर्क नहीं पड़ता है सागर, फॉर्मूला बोला, प्रोसीजर बोला, कैलकुलेशन करके आंसर बोल। सानिका आप करेक्ट चाहिए आंसर पहले जैसा। वेरी गुड शुभम, श्रावण, सूरज, सृष्टि, तनया, तन्वी, तन्विषा, प्रथम, प्रथम तो आंसर बोलता ही नहीं है। Very good Tejas 22, I think 8, दोनों भी बोल दिया आपने। Taniya 1/4, very good. Shravan 80, excellent, very good. चलो अब मैं सॉल्व करता हूं और अपन चेक कर लेंगे क्या आता है। मतलब कितना सिंपल PHYSICS है देखो। अगर मैं कंसेप्ट पढ़ाने से पहले या फिर एक क्वेश्चन खुद सॉल्व करने से पहले आपको अगर बोलता सॉल्व करो तो नहीं हो पाता। ये फॉर्मेट से जाना है आपको, फिर कोई भी क्रिटिकल बड़े-बड़े वर्ड लर्न नहीं करने पड़ेंगे, कोई एकदम क्या बोलते हैं उसके रिएक्शन की एकदम कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम है वो लर्न नहीं करनी पड़ेगी। कंसेप्ट के साथ स्टिक रहो कि सैटेलाइट का अगर डिस्टेंस बदलेगा, टाइम बदलेगा, और उसको प्रूव करने के लिए एक करने के लिए एक ही रिलेशन है, T square proportional to R cube, बात खत्म, एक्स्ट्रा दिमाग लगाना ही नहीं है। यही स्टेप हर एक न्यूमेरिकल में, हर एक एमसीक्यू में हमें यूज करनी है, ठीक है। I am getting some more answer, चलो चेक करते हैं। तनया 15 मिनट्स, वेरी गुड। लेकिन यहाँ पे टी आवर्स दिया था बेटा, आपका 15 मिनट्स नहीं, टी बाई 4 आवर्स आएगा, ठीक है। आपने अगर 1 आवर लिया तो 15 मिनट्स करेक्ट है फिर आपका। चलो I will solve this. Relation क्या है, अभी हम, हमें मालूम है कि दोनों का पीरियोडिक टाइम दिया है, डिस्टेंस दिया है, तो हम यही स्टेप यूज करेंगे। अब से आगे इसको ध्यान में रखो, T two by T one का square equals to R two by R one का क्यूब हो गया। Now put their values. T two मालूम नहीं है, टी वन को टी बोला है, इसका स्क्वायर कर रहे हैं। Are to कितना दिया है, सिक्सटीन are, आर वन कितना है? फोर आर, इसका क्या करना है? Cube, R R cancel, fourteen by six मतलब फोर, यानी टी टू बाय टी का स्क्वायर इक्वल्स टू आ रहा है फोर का क्यूब यानी सिक्सटी फोर। यहां तक क्लियर है क्या? Ujjwala very good, Pranita I think सबके आंसर चेंज होने वाले हैं अभी। अगर मैं दोनों साइड में स्क्वायर रूट लूंगा तो ये बनेगा T two upon T is equals to eight, यानी T two is equals to eight into T hours, यानी सिर्फ तेजस का आंसर एक्सेलेंट था, करेक्ट था। बाकी लोगों का थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन है। चलो एक बार चेक कर लो बेटा, खुद का आंसर एंड मेरा आंसर क्या रॉन्ग हो रहा है, मेरा रॉन्ग हो रहा है या आपका रॉन्ग हो रहा है। चलो कम ऑन फास्ट। यस, श्रावण का भी आंसर करेक्ट था, very good. Tejas and Shravan both are getting same answers. Shubham very good, Shubham का भी करेक्ट है। यस यस बेटा, मैं भूल गया था देखना। चलो बाकी लोग ट्राई करो। तनया आज बहुत टाइम लग रहा है बेटा। प्रथम कर, कैलकुलेशन कर प्रथम, आराम से मत रहे। Tanaya what happened today? Okay Ujjwala, yes, अब आगे से करेक्ट आएंगे। तनया रिप्लाई करो, क्यों टाइम लग रहा है इतना? सानिका आंसर नहीं दिया इस बार। सिद्धांत राजपूत, सागर कैलकुलेशन करके आंसर देना पड़ेगा। निखिल, निखिल सॉल्व कर बेटा, कैलकुलेशंस कर। ओके तनया, ये तो सबसे बड़ी मिस्टेक है, उसको मतलब या चुकीला माफी नहीं। सानिका गलत हो गया था, कोई इश्यू नहीं बेटा, ठीक है। ये, ये ह्यूमन टेंडेंसी है, गलतियां करो, गलतियां करना बहुत अच्छा है बेटा, लेकिन कब अच्छा है, वो गलतियां सुधारेंगे तो, क्योंकि ये स्टार्ट में गलती कर देंगे ना तो हमें मालूम हो जाता है कि हम कहाँ पे रॉन्ग होंगे और उसी के ऊपर हमें वर्क करना पड़ता है, ठीक है। ओके तनया, ट्वेल्व को टू लगा था, क्वेश्चन मार्क था, हाँ वेरी गुड। वो आपका प्रॉब्लम नहीं है, वो मेरा ही प्रॉब्लम है, मेरा क्वेश्चन मार्क टू की तरह ही दिखता है, ठीक है। चलो आगे सेम टाइप के क्वेश्चंस को लेके आते हैं कि पहले पीरियोडिक टाइम जो है वन डे था, एक पूरा दिन नहीं, अभी टी टू वन डे है, टी वन अननोन है। जब इनिशियल डिस्टेंस सिक्स आर था एंड फाइनली उसको क्लोज लेके आ गए, टू आर पे लेके आ गए। थोड़ा वही प्रोसीजर होगी, पूरा पार्ट वही होगा, थोड़ा बस इधर उधर कर दिया मैंने। अब डेटा ध्यान से देखो, ये टी वन क्वेश्चन मार्क है बेटा, हाँ अब इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा। सानिया तनया अब मिस्टेक मत करो, आप करेक्ट आंसर देखो। सूरज उसका स्क्वायर रूट लेना था बेटा, हाँ तेजस 24 आवर्स कंसीडर कर सकते हो, yes one day means 24 hours, correct है।
चलो वैभव, उज्ज्वला, तेजस, सोनल, प्रथम, करो ट्राई, कम ऑन फास्ट। मैं भी साइमल्टेनियसली सॉल्व करता हूँ, नहीं तो आपके आंसर आ जाते हैं और मैं पीछे रह जाता हूँ। ठीक है, हाँ आ गया, दो दिन के बाद कल्याणी का आंसर आ गया आज। Are to to, हाँ यस, ये टू are है, are to to are है, बरोबर। चलो क्या करना है, जब भी इस तरह का रिलेशन देंगे T two by T one का square equals to R two by R one का cube. Now put their values. I am getting answer from Devesh, very good. Tanaya, okay, root three की वैल्यू पुट करो बेटा, रूट थ्री मतलब one point seven one, multiply it with. तो यहाँ पे टी टू की वैल्यू कितनी है, वन, टी वन अननोन है, तो ये बनेगा वन अपॉन टी वन का square is equals to R two कितना है, टू are, are one कितना है, सिक्स are, इसका क्यूब करना है, आर आर कैंसिल, ये बनेगा वन बाई थ्री, तो ये आ रहा है वन अपॉन टी वन का square is equals to one upon three का cube, three into three into three twenty seven, तो ये बन गया वन अपॉन ट्वेंटी सेवन। अगर दोनों साइड में रूट लेंगे तो ये बनेगा one upon T one equals to one upon root of twenty seven. Now I will take square root, sorry reciprocal on both side, तो रेसिप्रोकल लेने के बाद ये टी वन बनेगा रूट ऑफ ट्वेंटी सेवन। अगर मैंने यहाँ पे डे ही रखा था वन डे, तो यहाँ पे आने वाला आंसर जो है वो भी अगेन डे में ही मिलेगा, ठीक है। वन डे ट्वेंटी फोर आवर्स बाद में लास्ट स्टेप में भी पुट कर सकते हो बेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पहले पुट करो लास्ट में पुट करो शुभम, दोनों भी, दोनों से भी आपका सेम आंसर आएगा, ठीक है। यस तनया करेक्ट है, कोई इश्यू नहीं है। एक मिनट, हाँ, पहले आर वन सिक्स are था, are to to are कर दिया, तो ये two R upon six R, मतलब बाद में सेपरेशन कम कर दिया तो पीरियोडिक टाइम भी कम होना चाहिए। हमारा बढ़ कैसे रहा है, टी टू को वन डे, टी वन को क्वेश्चन मार्क, are to को टू are, are one को six R, one by three, ठीक है, twenty seven, one root of twenty seven. Okay, root twenty seven मतलब क्या है, देखो रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव अगर होता तो उसको अपन फाइव बोलते, रूट ऑफ थर्टी सिक्स अगर होता तो सिक्स आता, ये इन दोनों के बिटवीन है, यानी फाइव पॉइंट समथिंग इसके आसपास आएगा, फाइव पॉइंट टू डेज इतना पीरियोडिक टाइम रहेगा पहली केस में टी वन में, जब उसका सेपरेशन सिक्स are था तब, ठीक है ना। चलो देखो फाइव पॉइंट टू डेज आ गया है, ये आंसर भी करेक्ट है, सृष्टि ने आंसर डेज में निकाला है, तो डेज में मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो मैंने अप्रोक्सीमेटली फाइव पॉइंट टू लिया है उसको ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करना है, इसको 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली वही आ रहा है 122 आवर्स, एक दो आवर्स इधर उधर हो जाएँगे, क्योंकि मुझे करेक्ट आंसर नहीं चाहिए था। लावण्या वेरी गुड, करेक्ट बेटा आंसर। सृष्टि का करेक्ट है, उज्ज्वला का भी करेक्ट है, देवेश भी करेक्ट है, Sagar eight by nine, eight by nine नहीं समझा सागर, एक बार फिर से चेक करो। हाँ देवेश वो तो करना ही था। तनया एक्सेलेंट, एग्जैक्टली करेक्ट है तनया आपका, मेरा अप्रोक्सीमेशन। शुभम मैंने दोनों भी आंसर लिख लिए बेटा, अब क्रॉस चेक करो। यस ठीक है, तो अब किसी को कोई इश्यू नहीं है, कितना भी डिस्टेंस को वेरी करके देंगे हम पीरियोडिक टाइम यहाँ पे इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो this is all about periodic time of revolution of satellite. अब ये न्यूमेरिकल्स को हमने इतना टाइम इसलिए दिया क्योंकि आगे हम पढ़ने वाले हैं Kepler's laws of planetary motion, and ये जो Kepler's laws of planetary motion आने वाले हैं उसमें भी सेम फॉर्मूला मिलने वाला है and same data same step हम सॉल्व करने के लिए यूज करने वाले हैं। बस वहाँ पे अर्थ एंड सैटेलाइट का रिलेशन नहीं होगा, अर्थ एंड सन का रिलेशन रहेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं जो ऑलवेज सबको मालूम है, सबका फेवरेट रह चुका है, that is Kepler's laws of planetary motion. Kepler's laws of planetary motion, ठीक है। अब बेसिकली ये केपलर के लॉ एकदम सिंपल है, सबको मालूम है, तीन लॉ है, पहला दूसरा वैसे भी कुछ काम का नहीं है, थर्ड लॉ है जिसमें हमें एक फॉर्मूला मिलेगा जिसके ऊपर न्यूमेरिकल्स बहुत सारे सॉल्व करने हैं, उसी टाइप के जो टाइप के अपन अभी सॉल्व कर रहे थे, ठीक है। उससे पहले थोड़ा सा मतलब बैकग्राउंड देख लेते हैं। आपको मालूम होगा कि सबसे पहले मतलब हर एक कौन सी भी एंशिएंट हिस्ट्री में जाएँगे, फिर वो इंडिया की एंशिएंट हिस्ट्री है बिफोर गुप्ता पीरियड, या फिर चाइना की एंशिएंट हिस्ट्री है, या फिर ग्रीक की before Plato Pluto ancient history पे जाएँगे, तो हर बार ये एंशिएंट हिस्ट्री में ऐसे बताया गया था earth is a flat, earth कैसी है, सपाट है। ये दो थ्योरीज बेसिकली बहुत उसको स्टिक करके पकड़ करके, बाकी मतलब ये जो क्या बोलते हो अपन रिलीजियस जो ग्रेटर लोग थे, अब उनको अपन अदर वर्ड्स यूज नहीं करेंगे, हम उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं किसी भी रिलीजन की हो, ठीक है ना। यस उज्ज्वला करेक्ट है आपका। शुभम twenty point twenty five point four नहीं आता शुभम, फिर से एक बार कर। देवेश करेक्ट है, ठीक है। चलो, तो ये सारे जो रिलीजियस लोग थे इन्होंने बोल के रखा था कि हमारी जो अर्थ है वो ऐसे सपाट है, फ्लैट है, ऐसे चलते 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 जाएँगे, एक पॉइंट आएगा जहाँ पे अर्थ खत्म हो जाएँगी और हम नीचे गिर जाएँगे, कहाँ पे, डायरेक्ट नरक, ऐसे बोला था। अर्थ फ्लैट है पहली बात। और दूसरी बात यह थी कि अर्थ के सराउंडिंग में सन रोटेट होता है, रोटेट होता है यानी रिवॉल्व होता है, एक दिन में एक चक्कर कंप्लीट मारता है सन। ये दो चीजें मतलब बहुत दिनों को, तीन से पाँच हजार साल वही लोग मतलब बोलते थे, लोग फॉलो भी करते थे ना, हमें वही लगता था हम चल रहे जमीन जिधर भी देख रहे वो फ्लैट दिख रही है, मतलब ये फ्लैट ही होगी, है ना। सन अर्थ के सराउंडिंग में ऐसे लगता है कि नहीं इधर से आया था इधर चला गया, मतलब वो ईस्ट टू वेस्ट जा रहा है, मतलब ये रोज रोज हमने उसको काम को ही रखा है और ये अर्थ के सराउंडिंग में चक्कर ही मारता है, वो हमें बोलते थे, हम उसको एक्सेप्ट करते थे, सारी जिंदगी अच्छे से चल रही थी।
लेकिन सबसे पहले जो है प्लूटो एंड एरिस्टोटल ने, प्लूटो एंड एरिस्टोटल ने <laughs> उज्ज्वला स्फेरिकल भी है ना नहीं, स्फेरिकल ही है। मैं पहले की बात बोल रहा हूँ कि जब हम इतनी डेवलप नहीं हुए थे, हम इधर उधर की बातों के ऊपर ज्यादा विश्वास रख रहे थे, PHYSICS नहीं पढ़ रहे थे, तब की बात ये थी कि लोग हमें बोलते थे और हम उसको फॉलो करते थे। लेकिन सबसे पहले प्लूटो ने, मतलब अगर ग्रीक हिस्ट्री में जाएँगे तो वहाँ पे उसने एक्सप्लेन किया था कि जो अर्थ है वो फ्लैट नहीं है, it's a spherical one. और उसी के प्लूटो के मतलब जो भी क्या बोलते हैं उसको, उसके जो भी थीसिस थे उसको सपोर्ट करने के लिए एरिस्टोटल ने भी बहुत सारे एग्जांपल्स मतलब वहाँ पे एक्सप्लेन किए गए थे। और तब से लेके मतलब कंफ्यूजन शुरू हो गया था कि अर्थ क्या है, गोल है कि फ्लैट है, सॉरी स्फेरिकल है या फ्लैट है, स्फेरिकल है या फ्लैट है। ऐसे बहुत सारे कंफ्यूजन डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट रिलीजियस के रिलेटेड पार्ट में चलते थे। लेकिन सबसे पहले क्या हुआ, इसी बीच गैलीलियो आ गया। और गैलीलियो ने मतलब हमारे PHYSICS के लिए भी एंड हमारे वर्ल्ड के लिए भी इतना कुछ किया है कि हम उसको मतलब बोल नहीं सकते, इतना सब कुछ किया है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल क्या है कि बेसिकली गैलीलियो ने सबसे पहले टेलीस्कोप बनाया था और ये टेलीस्कोप बना के उसने क्या किया था, सारे जो इंटरस्टेलर स्पेस है टेलीस्कोप से ऑब्जर्व किया था। और उसको ऑब्जर्व करने के बाद, उसको ऑब्जर्व करने के बाद गैलीलियो ने बोला था कि बेसिकली अर्थ जो है वो फ्लैट नहीं है, अर्थ स्फेरिकल है। और ये मैं एक टेलीस्कोप से देख चुका हूँ। सिर्फ अर्थ ही स्फेरिकल नहीं है, अर्थ के जैसे बहुत सारे प्लेनेट है। मतलब जो हमारे सोलर सिस्टम में आठ प्लेनेट है एक ड्वार्फ है, उसमें से सिक्स टू सेवन प्लैनेट्स अकेले गैलीलियो ने फाइंड किए थे, उसने देखा था उनको सबसे पहले। तो वो ये बात बोल रहा है कि टेलीस्कोप से देखने के बाद समझ में आता है कि अर्थ जो है वो स्फेरिकल है, फ्लैट नहीं है, पहली बात। एंड दूसरी बात यह है कि सन जो है वो अर्थ के सराउंडिंग में नहीं घूमता है, अर्थ जाके सन के सराउंडिंग में चक्कर लगाती है। लेकिन ये बात यहाँ पे, हाँ तेजस बोलो बेटा, शुभम बोलो बोलो बोलो। हाँ कोपरनिकस भी आने वाला है, कोपरनिकस ने भी बोला था, लेकिन कोपरनिकस की थोड़ी डिफरेंट कंसेप्ट थी। 67 पर प्लान, 67 नहीं रे बेटा, सिक्स टू सेवन देवेश, छह से लेके सात, छह से लेके सात, सिक्स से लेके सेवन, ऐसे वो। With the help of telescope बेटा तेजस, टेलीस्कोप से जब देखा गया था अर्थ के सरफेस एंड स्काई का कंपैरिजन करके, तो टेलीस्कोप से समझ में आता है कि एक पर्टिकुलर जहाँ तक हमारी आई साइट जाती है वो फ्लैट दिखता है, जब आई साइट खत्म होती है और टेलीस्कोप से हम जूम करते हैं तो वहाँ पे कर्वेचर दिखाई देता है, अर्थ ऐसे नीचे नीचे खत्म हो रही है एंड आगे जो है हमें क्या बोलते हैं उसको स्काई स्पेस जो भी वो दिखाई देता है। अब ये ऑब्जर्वेशन किए थे गैलीलियो ने, उसके ऊपर से उसने कंक्लूजन किया था।
यस तनया बोल सकते हो बेटा, कोई इशू नहीं है। हाँ टेलीस्कोप मतलब एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसको अपन बड़ी बड़ी चीजों को छोटे छोटे करके देखते हैं। कैसे? हमारे स्टडी में हमें देखना है, डिटेल में देखना है, टेलीस्कोप देखना है, माइक्रोस्कोप भी देखना है। चलो तेजस का डाउट क्लियर हो गया क्या? देवेश तू कुछ भी क्वेश्चन मत पूछ अब। हाँ सर, टेलीस्कोप अर्थ प्लेनेट कैसे देखेंगे? शुभम, अर्थ को ऐसे मतलब डायरेक्ट ऐसे अर्थ के बाहर जाके थोड़ी देखेंगे अर्थ को, अर्थ पे खड़े होके, लेकिन ऐसे थोड़ा साइंटिफिक व्यू से आसमान देख रहे हैं, फिर क्लोज थोड़ा सा उसको डाउन लेके आएँगे तो अर्थ का सरफेस ऐसे फ्लैट फ्लैट ही दिखना चाहिए था ना, तो वो समझ में आता है कि ऐसे कर्व फॉर्म कर रहा है, कर्व फॉर्म कर रहा है, कर्व फॉर्म कर रहा है, ठीक है, इस तरह से उसने देखा था। अब उसके साथ मैं वर्क नहीं कर रहा था, नहीं तो और थोड़ा डिटेल में बोल देता बेटा आपको। Why planets are spherical mostly all of the same shape? Is there any logic? Yes बेटा, लॉजिक है वहां पे। एवर डे स्टडी करता तो अर्थ का, यस करेक्ट है सूरज। हाँ तनया, उसके पीछे ये लॉजिक है बेटा कि जो मैंने बोला था ना कि ब्लैक होल कल एक्सप्लेन किया था, तो मैं आपको पूरा जो how universe is created उसके बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो उस रिलेटेड दो थ्योरीज है, और एक थ्योरीज मतलब ऐसी है <clears throat> जो प्रूवन है और जो एक्सेप्टेड है। अ, अभी बुक आया था स्टीफन हॉकिंग का, भूल गया मैं नाम उसका, याद आया तो मैं ग्रुप पे डालता हूं, उसमें भी उसने बहुत अच्छे कंक्लूजन दिए है। मतलब आइंस्टाइन स्टीफन हॉकिंग की थ्योरी है, उसके अकॉर्डिंग उनका बोलना ये था, इन शॉर्ट, हाँ, बाकी बाद में ये डिटेल में बातें मैं बोलने वाला हूँ। इन शॉर्ट उनको ये बोलना था, एक मिनट, हाँ, सानिका कुछ तो बोल रही है। <laughs> Thank you, thank you very much बेटा, ठीक है। तो उनका ये बोलना था स्टीफन हॉकिंग एंड आइंस्टाइन की थ्योरी का इस तरह से एक्सप्लेनेशन था कि ये ब्लैक होल जो कल हमने देखा ना, ब्लैक होल हमने कल देखा, उसमें क्या था कि उसकी ग्रेविटी इतनी इमेंस है कि वो लाइट को भी एस्केप नहीं कर पाता है वहां से। तो ये ब्लैक होल की कंसेप्ट जो आइंस्टाइन ने हमारे सामने एक्सप्लेन की थी, एग्जैक्ट नहीं है, समझने के लिए मैं थोड़ा सिंप्लीफाइड एक्सप्लेन कर रहा हूं। उसके एक्चुअल अगर, हाँ, brief history of time, very good Devesh, वही बुक बोलने वाला था मैं। तो आइंस्टाइन की एक्चुअल जो थ्योरी है, अभी मैंने बोला है कि लोगों ने अठारह-अठारह साल पीएचडी की है ये रशियन यूनिवर्सिटीज में, छोड़ दिया है। आइंस्टाइन पागल था और हमको भी पागल कर दिया और उनको कुछ समझ में नहीं आया, इसलिए मुझे भी पूरा नहीं समझ में आ गया है और आपको एक्सप्लेन करूंगा तो वो टर्म क्लियर नहीं होगी, I know that. इसलिए सिंपल भाषा में जो मुझे समझा था आपके सामने मैं सिंपल वर्ड्स में एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है ना। तो बेसिकली इनका बोलना ये था कि बेसिकली ब्लैक होल जो बॉडी है वो लाइट को तो एस्केप होने नहीं देती है, साथ में उनकी ग्रेविटी इतनी स्ट्रांग होती है, जैसे ये चौक है, ये ब्लैक होल है एंड इसके सराउंडिंग में मैं दूसरा चौक लेके आ गया तो बाकी बॉडीज अट्रैक्ट करती है, ये अट्रैक्ट करने के टाइम पास में लगती ही नहीं है। ये ब्लैक होल क्या करता है, इसको भी ब्लैक होल बना देता है और ये ब्लैक होल बड़ा हो जाता है।
फिर ये ब्लैक होल क्या करेगा, मुझे अट्रैक्ट नहीं करेगा, ये काम थोड़ा सा और सिंपल करेगा, मुझे खुद को ही पूरा ब्लैक होल बना देगा। फिर मैं ब्लैक होल बन गया, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फैन है, पूरा बिल्डिंग है, सब तरफ जो चीजें पड़ी हुई है उनको अट्रैक्ट नहीं करूँगा, उनको भी ब्लैक होल बना दूँगा। फिर धीरे धीरे ये पूरा औरंगाबाद, पूरा महाराष्ट्र, पूरा इंडिया, पूरा हमारी अर्थ, अर्थ के साथ पूरे एट प्लेनेट, फिर हमारा सन, ऐसे सारी बॉडीज ब्लैक होल बनती जाएँगी, ब्लैक होल बनती जाएँगी, बनती जाएँगी, बनती जाएगी, और ये ब्लैक होल बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। और ये ब्लैक होल जब एक्सपांड होता है, एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स की थ्योरी भी उससे रिलेटेड है, अभी नहीं जाएँगे हम, टच नहीं करेंगे, है ना। भयानक इंटरेस्टिंग थ्योरीज है बेटा, ये सारी मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपके ड्यूरिंग करिकुलम में इलेवन टेंथ ट्वेल्थ में, लेकिन पहली पार्ट में, पहले टॉपिक में एक्सप्लेन नहीं करूँगा, नहीं तो एस्ट्रोफिजिक्स में घुस जाएँगे। पहले फिजिक्स का इतना डर है, एस्ट्रोफिजिक्स में मतलब बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा। तो ऐसे चलता रहता है, चलता रहता है, और उसके बाद में क्या होता है, एक लिमिट आती है जहाँ पे ब्लैक होल जो है ये सारे अंदर जो बॉडीज थी उनको पकड़ के बाइंड करके रखने के लिए अनेबल होता है एंड वो एक्सप्लोड हो जाता है, एक्सप्लोड हो जाता है। एंड एक्सप्लोड होने के बाद उसके अंदर जो भी बॉडीज थी वैसे कंबाइनली, एक मतलब ऐसे कंबाइन प्रेस किया जाता है ना ब्लैक होल बनाते टाइम, ऐसे कंबाइनली डिफरेंट पार्ट में डिवाइड होती है एंड उनको स्प्लिट किया जाता है। मतलब जैसे आपने देखा होगा रिवर में, है ना, नदी में जो स्टोन होते हैं वो थोड़े से स्फेरिकल शेप के बन जाते हैं because of their friction. वैसे फेनोमेनन ब्लैक होल के अंदर होता है और सारा जो मटेरियल जमा हुआ था उससे छोटे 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 बड़े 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 ऐसे स्फीयर बन जाते हैं। एंड जैसे मार्बल होते हैं ना, गोटिया, हम खेल चुके हैं, उसको हाथ में पकड़ के अगर ऐसे फेंक दिए तो वो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर पैटर्न में ऐसे गिर जाते हैं, एक यहाँ पे, दूसरी यहाँ पे, तीसरी यहाँ पे, ऐसे गिर जाती है। तो हमारी सोलर सिस्टम भी कुछ इसी तरह से सन के सराउंडिंग में ऐसे किसी ने फेंक दिए थे प्लेनेट, फेंकने के बाद वो डिफरेंट ऐसे पोजीशन में आके गिर गए और उनको जैसे सैटेलाइट को अपन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी देते हैं वैसे हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दे दी और वो सन के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के अंडर वो टेंजेंशियल डायरेक्शन में ट्रैवल करने लगे थे, जैसे हमारा सैटेलाइट ट्रैवल करता है। एंड तब से लेके अब तक वो सन के सराउंडिंग में चक्कर मारते ही रह रहे हैं। ये ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स की थ्योरी जो है वो आइंस्टाइन स्टीफन हॉकिंग ने एक्सप्लेन की थी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड सत्येंद्रनाथ बोस की एंड डॉक्टर पीटर हिग्स की क्या थी उसके ऊपर आते हैं, कल परसों एक्सप्लेन करूँगा मैं, आज मुझे केपलर्स लॉ खत्म करने। तो इस तरह से तनया, है ना, प्लेनेट जो है वो स्फेरिकल इन शेप होते हैं एंड इस तरह से वो क्रिएट हुए थे एंड सन के सराउंडिंग में रिवॉल्व करते हैं। आपके जो क्वेश्चन है टाइप करो बेटा, I will give answer to every question, before that I have to finish my point also, ठीक है। तो इस तरह की ये केस हो रही थी। हम आ गए थे कहाँ तक, गैलीलियो तक। तो गैलीलियो ने सबसे पहले ये बात बोली थी, हमारी अर्थ है ना वो स्फेरिकल है और साथ में ये जो सन है ना वो अर्थ के सराउंडिंग में नहीं, अर्थ सन के सराउंडिंग में चक्कर लगाती है। ये दो बातें विथ ऑब्जर्वेशन गैलीलियो ने एक्सप्लेन की थी। लेकिन उस टाइम पे जो भी रिलीजियस मतलब लीडर्स थे उन्होंने लोगों को ऐसे बोल के रखा था कि क्या है, अर्थ फ्लैट है एंड सन जो है वो हमारे लिए क्या करता है, रोज सुबह आता है और शाम को जाता है, फिर सुबह आता है, फिर शाम को जाता है।
गैलीलियो ने बोला अरे इनको अगर इतनी सी बात मालूम नहीं है कि अर्थ फ्लैट नहीं अर्थ गोल है, इनको अगर इतना समझ में नहीं आता है कि सन अर्थ के सराउंडिंग में नहीं अर्थ सन के सराउंडिंग में घूमती है, इसका मतलब इनकी नॉलेज लेवल बहुत कम है। एंड अगर ये एक बात हमें झूठ बोल सकते हैं, इसका मतलब ये सारी की सारी बातें जो बोल रहे हैं वो झूठी तो है। ये बात जब गैलीलियो लोगों को एक्सप्लेन करने लगा था तब गैलीलियो को पकड़ लिया गया और धर्म भ्रष्ट करतोय, राष्ट्रद्रोह करतोय म्हणून उसको सबके सामने चौकामध्ये जिंदा जलाया गया था। और उससे रिलेटेड हमें कोई डिस्कशन करके कोई मतलब क्या बोलते हैं उसको इश्यू क्रिएट नहीं करने तो उसको छोड़ देते। उसके बाद में कोपरनिकस ने एक्सप्लेन किया था और कोपरनिकस ने बोला था कि every planet revolves around the sun into an circular orbit. Earth, Earth जैसे जो बाकी प्लैनेट्स है वो सन के सराउंडिंग में क्या करते हैं, सर्कुलर पाथ पे अपनी मोशन परफॉर्म करते हैं। एंड इसी कंसेप्ट के ऊपर टाइको ब्राहे जर्मन फिजिसिस्ट था, इसने अपनी पूरी लाइफ इन्वेस्ट कर दी थी इस इंटरस्टेलर स्पेस के ऑब्जर्वेशन करने के लिए। किसने? टाइको ब्राहे ने। सुबह उठ के रात में सोने तक इसको काम धंधे ही नहीं था बेचारा, वही टेलीस्कोप ले लो, हर एक स्टार को देखो, प्लेनेट को देखो, सन को देखो, क्या कर रहा है, कितनी स्पीड से जा रहा है, कितनी देर से जा रहा है, कहां से जा रहा होगा, वो पूरा ऑब्जर्वेशन करता था, उसको नोट डाउन करता था, ऑब्जर्वेशन करता था, नोट डाउन करता था। लेकिन उसने अपनी पूरे लाइफ टाइम का वर्क रिकॉर्ड करके रखा, लेकिन वो इतना कॉम्प्लिकेटेड था कि खुद टाइको ब्राहे को भी समझने के लिए वहां पे मतलब बहुत प्रॉब्लम होने लगे। लेकिन हमारा मतलब एडवांटेज, हमारा मतलब ह्यूमन बीइंग का एडवांटेज ये था कि टाइको ब्राहे के इस पूरी प्रोसेस में साथ देने वाला उसका एक होनहार एकदम सिंसियर स्टूडेंट था और वो था जॉन्स केपलर। तो इस केपलर ने क्या किया था, तेजस, यस, ये हिस्टोरिकल फेनोमेनन है। ये जॉन्स केपलर ने क्या किया, जो टाइको ब्राहे ने जिंदगी भर ऑब्जर्व करके एक दो चार रूम भर के जितने ऑब्जर्वेशन बनाए थे, हमारे लिए आपका सिलेबस कम करने के लिए एकदम सिंपल वर्ड्स में हमारे सामने एक्सप्लेन किया, जिसको अपन बोलते हैं Kepler's laws of planetary motion, जिसको अपन अभी दो मिनट में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, देखो फर्स्ट लॉ ये है कि कोपरनिकस ने जो बोला था कि प्लैनेट सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व होते हैं, टाइको ब्राहे का ऑब्जर्वेशन एंड केपलर का लॉ एक्सप्लेन करता कि वैसे नहीं है, वहां पे क्या है, every planet, every planet revolves around the sun into an elliptical orbit where sun is situated at one of the foci.
अब ये फोकाई क्या है, इलिप्स क्या है, पैराबोला क्या है, हाइपरबोला क्या है, सबके सिलेबस में था स्टेट एनसीईआरटी सीबीएसई आईसीएसई के, लेकिन फिर भी मैथमेटिकल टूल्स बोल के मैं अलग एक PHYSICS का पूरा एक मतलब जितने मैथमेटिक्स रिक्वायर्ड होता है उसको अलग एब्स्ट्रैक्ट करके आपको पढ़ाने वाला हूँ। सो उसके बारे में ज्यादा थिंक मत करो। ये फर्स्ट लॉ बस इतना एक्सप्लेन करता है, ये जो इलिप्टिकल शेप होती है, इलिप्स होता है, अंडाकृति, ओवल, तो इस पाथ के ऊपर अभी होता क्या है कि सर्कल को जैसे दो से एक सेंटर होता है, वैसे इलिप्स को दो सेंटर है, तो दोनों में से एक सेंटर पे सन होता है एंड उसके सराउंडिंग में ऐसे इलिप्टिकल ऑर्बिट पे हर एक प्लेनेट, जैसे हमारी अर्थ है, अर्थ का ऑर्बिट होने का पार्ट डिफरेंट है, प्लूटो का डिफरेंट है, यूरेनियस का डिफरेंट है, जुपिटर का डिफरेंट है, मर्क्यूरी का डिफरेंट है, वीनस का डिफरेंट है, मार्स का डिफरेंट है, ठीक है, हर एक का डिफरेंट पाथ है। और इस तरह से केपलर बोलता है कि every planet revolves around the sun into an elliptical orbit where sun is situated at one of the foci. कोई न्यूमेरिकल डेटा यहाँ पे मिलने वाला नहीं है, बस थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है, ठीक है। उसके बाद में सेकंड लॉ आता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसको एज इट इज लर्न कर लो कि पाथ जो है वो सर्कुलर नहीं है, इलिप्टिकल है। अब ये इलिप्टिकल होने से क्या होता है, कैसे होता है, आगे हम इसेंट्रिसिटी सारी बातें लेके आने वाले हैं, तब उसको डिटेल में देखेंगे। Second, areal velocity of every planet remains same. अब ये एरियल वेलोसिटी मतलब क्या हो गया? एरियल वेलोसिटी मतलब क्या? देखो जनरल वेलोसिटी मतलब होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये होती है वन डी में, लेकिन ये बात अगर अपन टू डायमेंशनल स्पेस के लिए, थ्री डायमेंशनल स्पेस के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे डिस्टेंस की जगह पे अपन एरिया कंसीडर करते हैं, तो एरिया अपॉन टाइम को बोला जाएगा एरियल वेलोसिटी। तो क्या बोला है केपलर ने सेकंड लॉ में? Areal velocity of every planet remains same, यानी कि ये इलिप्टिकल ऑर्बिट का पाथ है, ये सन है, एज्यूम करो प्लैनेट ए से निकल के बी के ऊपर जा रहा है, तो इस, इस कंडीशन में जब वो ए से लेके बी के ऊपर जा रहा है, उसने क्या किया, यहाँ पे ए वन इतना एरिया कवर किया है, स्वाइप किया है। साथ में अगर प्लैनेट ये सी से निकलेगा और डी पे जाएगा, तब अगर जो एरिया कवर हो रहा है वो एरिया हमने ए टू लिया है, तो ए से लेके बी तक जाने के लिए टाइम टी वन लग रहा है, सी से लेके डी तक जाने के लिए टाइम अगर टी टू लग रहा है, तो अगर यहाँ पे T one and T two अगर सेम है तो इसका मतलब A one and A two same होते हैं। फिर से इससे कोई न्यूमेरिकल इंटरप्रिटेशन नहीं करने हैं, सिंपल बात याद रखो कि गिवन टाइम इंटरवल में जो एरिया स्वाइप होता है, कवर होता है, वो सेम रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। जो एरिया स्वाइप होगा वो सेम रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। यस, वेरी गुड, करेक्ट है, ठीक है। हाँ, line joining the planet and sun covers equal area in equal time, वही स्टेटमेंट है, लेकिन मैं उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके एक्सप्लेन कर रहा हूं उज्ज्वला।
यस सूरज करेक्ट है, ठीक है। देखो इसको समझ लो बेटा, क्या है कि जो एरियल वेलोसिटी होती है, अब एरियल वेलोसिटी कैलकुलेट कैसे करेंगे? प्लैनेट की पोजीशन एंड सन, इनको स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट करेंगे, लेकिन वो स्टेटमेंट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है, ठीक है ना। Area covered by the line joining position of the planet to the sun covers और swipes out equal areas in equal intervals of time. इतने कॉम्प्लिकेशंस में हमें जाना नहीं है। सिंपल बात क्या है कि हर एक प्लेनेट जो है इक्वल टाइम में इक्वल एरिया कवर होता है। जो डायग्राम में हमने देखा ए वन ए टू दो एरिया है कवर हुए थे टी वन टी टू दो टाइम में, अगर दोनों के टाइम सेम थे तो वहाँ पे एरिया भी क्या है सेम ही आने वाला है, ठीक है। थ्योरेटिकल पॉइंट है, थ्योरेटिकल के लिए याद करो, इसके ऊपर कोई न्यूमेरिकल इंटरप्रिटेशन आता नहीं है। बस ये सेकंड प्लेनेट का जो सॉरी केपलर का जो लॉ है इससे रिलेटेड एक पॉइंट याद रखना है। अब ये आता कैसे, मैं क्वेश्चन में एसबीटी के एक्सप्लेनेशन में एक्सप्लेन करूँगा आपको कि ये जो सेकंड लॉ है it explains conservation of angular momentum, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। अब ये कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम कैसे होता है, एंगुलर मोमेंटम मतलब क्या होता है, ये सारी बातें मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एट टू नाइन के एक्सप्लेनेशन सेशन में एंड कल के लेक्चर में भी if required. Conservation of angular momentum कौन रिप्रेजेंट करता है, केपलर का सेकंड लॉ, ठीक है। एंड सबसे important that is third law, जो हमारे लिए आज के एसबीटी के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा एंड एक्चुअल उससे रिलेटेड एग्जाम में भी बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। पागल है क्या देवेश तू, theory of relativity in brief कोई नहीं एक्सप्लेन कर सकता उसको। थर्ड लॉ, और वो है square of period of revolution is directly proportional to the cube of semi major axis, that is T square proportional to R cube, ठीक है। ये केपलर का थर्ड लॉ है। कल के लेक्चर में इसको मैं और मतलब तीनों लॉ को और थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, because यहाँ पे टाइम अप हो रहा है मेरा, ठीक है। बट एसबीटी में इस रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले थे, इसलिए मैंने ये पॉइंट यहाँ पे कवर अप कर लिया है कि कंडीशन क्या है कि ये इलिप्स है, इसका ये मेजर एक्सिस है और ये मेजर एक्सिस का हाफ जो डिस्टेंस है इसको बोला जाता है सेमी मेजर एक्सिस। तो यहाँ पे सेम रूल एप्लीकेबल है कि जब ये सन के सराउंडिंग में प्लेनेट इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व होने वाले, मूव होने वाले हैं, तो उनको एक चक्कर कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगेगा उसका square, square of period of revolution, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उस प्लेनेट का ये सन से डिस्टेंस यानी सेमी मेजर एक्सिस के डिस्टेंस के क्यूब से।
यानी T square proportional to R cubes ठीक है? तो ये हो गए केपलर के थ्री लॉज मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि कल के लेक्चर में मैं थोड़ा और डिटेल में इनको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। बस आज के एसबीटी में ये केपलर के थर्ड लॉ के ऊपर क्वेश्चन आने वाले थे, इसलिए हमने इसको कवर अप कर लिया है, ठीक है? जो लोग एसबीटी रेगुलर सॉल्व नहीं करते हैं एट टू नाइन का एक्सप्लेनेशन सेशन अटेंड नहीं करते हैं, उनको as early as possible registration complete करना है एंड रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करके उन बैच में ऐड होना है, जिसके लिए you have to contact me on this number ठीक है? और इसके साथ में जो लेट ज्वाइन हुए हैं या फिर आज पहला लेक्चर था, उनको प्रीवियस रिकॉर्डेड लेक्चर अगर रिक्वायर्ड है तो इस नंबर पे your name and school name WhatsApp करो। I will message you link of previous recorded lecture ठीक है? तो अब कुछ लोगों के क्वेश्चन थे, उनके आंसर देख लेते।